दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। तो गाइस यार सेकंड इंस्टॉलमेंट भी आना शुरू हो गया है, इस चीज़ का मैं आपको प्रूफ देने वाला हूँ। इसके अलावा ये बड़ी खुशखबरी है उन तमाम छात्रों के लिए जिनका फर्स्ट इंस्टॉलमेंट सिर्फ नाम मात्र का आया था, यानी कि न के बराबर अमाउंट आया था, जिससे ना ही फीस जमा किया जा सकता है, ना ही कोई अन्यत्र कार्य किया जा सकता था। मगर यहाँ पे सेकंड इंस्टॉलमेंट आने को लेकर किस कैटेगरी के छात्रों का सेकंड इंस्टॉलमेंट आएगा, इसके अलावा स्टेटस वेरीफाई होने की लास्ट डेट क्या है, आप लोगों के जहन में कई लोगों के ये सवाल हैं और आप लोगों के ही सवाल पे इस वीडियो को मैं बता मतलब बना रहा हूँ। और अगर ट्रांजैक्शन देखिए फिर से एक बार फिर से आप सभी का ट्रांजैक्शन फेल होना शुरू हुआ है मैक्सिमम छात्रों का, यानी कि scholarship का पैसा तो भेजा जा रहा है मगर ट्रांजैक्शन फेल हो जा रहा है। क्या सोल्यूशन है इसका, क्यों फेल हो रहा है, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने हैं तो इसे ज़रूर से दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं कि अखिलेश भाई ने इस डाटा को हमारे साथ इंस्टाग्राम पे साझा किया और क्या है पूरी जानकारी इसको मैं आपको समझाता हूं कि sir this is for you and thanks for your authentic news for the second instalment. तो गाइस यहाँ पे देखिए सेकंड इंस्टॉलमेंट को लेकर बड़ी अपडेट है। इसके दो दिन पहले मैंने एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि कुछ छात्रों को सेकंड इंस्टॉलमेंट भी रिसीव होना शुरू हो गया है। तो एक छात्र ने और इंस्टाग्राम पे मैसेज किया है। तो चलिए क्या है पूरा अपडेट यहाँ पे आपको सारा कुछ बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक अमाउंट जो है वो कितना है, तीस हज़ार तीन नौ सौ रुपये, सॉरी तीस हज़ार नौ सौ रुपये जो है वो इनका अंडर प्रोसेसिंग शो होने लगा है। और पैसा जो है वो किस अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा, आधार सीडेड बैंक अकाउंट में, जो कि आधार से लिंक है। और गाइज़ मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि यहाँ पे इनका टोटल जो भी सत्ताईस सौ रुपये आप देख सकते हो फीस है सत्ताईस हज़ार रुपये, और उनतालीस सौ रुपये जो है इनका ये scholarship होता है, यानी कि सत्ताईस हज़ार फीस रिम्बर्समेंट हो गया और ये जो पैसा है उनतालीस सौ रुपये ये scholarship का अमाउंट है। तो यहाँ पे देखिए बड़ी अपडेट है, छात्र लगातार कह रहे हैं कि scholarship का पैसा आना शुरू हो गया है। यहाँ पे भी गाइज आप देख सकते हो कि तीस हज़ार नौ सौ रुपये का एक छात्र को और रिसीव हुआ है। चलिए एक और है, उसको भी मैं आपको स्क्रीनशॉट जो है लगे हाथ दिखा देता हूँ। एक छात्र का इसके पहले वाले वीडियो में दिखाया था कि इतना इतना पैसा जो है मैसेज के थ्रू आना शुरू हो गया है। अगर आपने इसके पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है जिसमें मैंने pending, UID problem, UID disable, enable, invalid सबका कंप्लीट सोल्यूशन बता रखा है, तो फिर आप बहुत कुछ जो है वो चीज़ें मिस करने वाले हैं, समझ गए। और उससे भी पहले मॉर्निंग में एक वीडियो अपलोड किया था जिसका मैं सारा कुछ आई बटन में देने की प्रयास करूँगा। अगर आई बटन में नहीं मिल, मिल पाता आपको तो आप चैनल पर विजिट कीजिए और आइए हमारे वीडियो सेक्शन में उन वीडियोज़ को ज़रूर से देखिए टाइम निकाल के। दिन भर की सारी अपडेट, सारी जो भी आपके डाउट हैं सब कुछ खत्म हो जाएगा। चलिए अब आप लोगों के जहन में कई और भी सवाल हैं, क्या वो सवाल हैं उनके बारे में कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा।
यहाँ पे मैं आपको बारे में भी बात।
जैसे कि आप देख सकते हैं फॉर्म जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल से तो वेरीफाई कर दिया गया है, अभी लास्ट डेट के बारे में भी हम बात करेंगे। मगर यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल कितना जो एकेडमिक अलाउंस है, ये सारी चीज़ें इनका ट्रांजेक्शन ही फेल हो चुका है। तो मैक्सिमम लोगों का ट्रांजेक्शन फेल हो जा रहा है। फेल होने की वजह क्या है? देखिए, मैक्सिमम लोगों का तो पैन लिंक नहीं है, पैन मतलब इतना बड़ा अमाउंट है वो नहीं ले रहा है। दूसरा, अगर आधार लिंक नहीं है, आधार लिंक कराने में बहादुरी नहीं है, उसको अपडेट कराना रहता है, यानी कि केवाईसी जिसको कहते हैं। कुछ छात्रों का इस कारण जो भी पैसा है वो रिफ़ंड यानी कि ट्रांजेक्शन फेल हो चुका है। इसका सलूशन क्या है, इसके बारे में आपको समझाता हूँ। ये जो आपका ट्रांजेक्शन फेल हुआ है, इसका एक फ़ोटोकॉपी निकलवाना है, प्रिंट आउट। गाइस, इसका सोल्यूशन क्या है, अभी मैंने बताया, इसका जस्ट फोटोकॉपी लेना है। इसके बाद आपको DWO ऑफिस जाके एक एप्लीकेशन लिख के जमा कर देना है, वहीं से आपका ट्रांजेक्शन जो फेल है उसको सॉल्व आउट किया जा सकता है। दूसरा, आपको बैंक में जाना है और यही सेम चीज़ दिखाना है और पता करना है ट्रांजेक्शन फेल क्यों हुआ, क्या बड़ी वजह थी, और इन चीज़ों पे काम करना है। तीसरा, आप अपने कॉलेज के कर्मचारी से बात कीजिए। तो ट्रांजेक्शन फेल होना शुरू हो गया है छात्रों का, इस बात का आप ध्यान रखिए। और मैं तो कहूँगा अगर आप अभी तक आधार पैन नहीं लिंक करवाएं तो गलती कर रहे हैं, जाओ लिंक करवा दो। पहले से लिंक है तो भैया एकदम आराम से इसकी ज़िंदगी जियो। वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। चलिए यार, scholarship का पैसा या फिर status या फिर करेक्शन करने के लिए आपको सिंपली क्रोम पे बेस्ट रोजगार सर्च करना है। गाइस, यहीं से आपको UP scholarship status 2021-22 पे सिंपली क्लिक कर देना है। गाइस, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है, जहाँ से आपको सारे लिंक मिल जाएंगे, फ्रेश कैटेगरी, रिन्यूअल कैटेगरी, और आप उमंग ऐप के थ्रू भी पैसा यहीं से चेक कर सकते हो। चलिए, यहाँ पे आप विजिट करना है, सिंपली आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी है उसको फिल कर देना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, पासवर्ड, कैप्चा, ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद आप अपना करेक्शन जो भी है वो कर सकते हैं। जिनमें करेक्शन का ऑप्शन नहीं आ रहा है उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में उसका कंप्लीट सोल्यूशन बता रखा है। तो आप उस सुबह वाले वीडियो को, दोपहर वाले वीडियो को ज़रूर से देखिए। चलिए, तो ये सारी अपडेट हो गई। अब बात करते हैं last date क्या है फॉर्म वेरीफाई होने को लेकर। वैसे तो कोई खास डेट नहीं है कि फॉर्म आपका इसी डेट को वेरीफाई किया जाए या फिर ऐसा, लेकिन हाँ मान के चलो कि पूरी फरवरी आपका जो फॉर्म है उसका वेरीफिकेशन कार्य चलेगा और मार्च में भी इवन कुछ फॉर्म जो है वो वेरीफाई किए जाएंगे, समझ गए। तो आपको परेशान नहीं होना। चुनाव के कारण थोड़ा सा कार्य जो है वो डिले हो रहा है, तो डेट भी एक्सटेंड होगा, समझ गए। तो आप लोग टेंशन फ्री रहो। जिन छात्रों का जैसे pending है या फिर रिजेक्ट कर दिया गया, उनके अंदर बहुत घबराहट होगी, परेशान होंगे कि हमारा फॉर्म कब वेरीफाई होगा, last date क्या है, हमें scholarship मिलेगा नहीं मिलेगा। तो परेशान एकदम नहीं होना है। जो भी अपडेट है हम ऑथेंटिक तरीके से आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा डेट जो है फरवरी पूरा है, इसके अलावा मार्च तक भी जो डेट है वो है। यहाँ पे देखेंगे कि ऋषभ द्विवेदी का कहना है कि सर अकाउंट में status, अकाउंट status में रिजेक्टेड बाय बैंक लिखा आ रहा है क्योंकि एफसी code चेंज हुआ है तो फॉर्म में गलत पड़ गया था, तो status में pending है और कॉलेज लेवल पे फॉरवर्डेड है, करेक्शन करना है तो बैंक डिटेल एडिट नहीं हो रहा है। ये प्रॉब्लम ऋषभ भाई मैक्सिमम छात्रों के साथ है कि बैंक डिटेल जो है उसको आप एडिट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन अगर आप एफ सी code एडिट करना चाहें तो वो हो सकता है। और अगर नहीं हो रहा है तो ऑफलाइन तरीके से आप उसका बैंक का डिटेल का फ़ोटोकॉपी या एफसी कोड इसको अपने कॉलेज में सबमिट करो, कॉलेज वाले ये सारा काम देखते हैं। या तो आप खुद जाओ DWO ऑफिस, वहाँ से मैटर को देखो, समझो, समझ गए। जो जो लोग DWO ऑफिस गए थे उन्हें क्या अपडेट रहती है सब कुछ इंस्टाग्राम पर आप बता सकते हैं, जैसे मैक्सिमम छात्र बताते हैं, या फिर आप कमेंट करके भी ये सारी जानकारी अन्य छात्रों के साथ भी साझा कर सकते हैं। सर मेरा U I D never enable for D B T था, बैंक वाले बोल रहे थे उनकी साइड से सब कुछ ठीक है। मैंने यहाँ पे देखा issue I D A I web पर चेक किया तो वहाँ पे आधार बैंक से लिंक नहीं था। अब मुझे बैंक में दोबारा आधार लिंक कराना चाहिए। जी बिल्कुल, अपने मन से जाओ आधार लिंक करवा दो, मोबाइल नंबर लिंक होता है, कभी भी दोबारा भी आप इन सारी चीज़ों को कर सकते हो। इनका कहना है कि अब तो बैंक बाद में चौदह तारीख के बाद खुलेगा। भाई डेट है आपके पास, परेशान एकदम नहीं होना है, समझ गए। और यहाँ पे देखेंगे इंटरेस्टिंग एमजी का कहना है कि सर मेरे में bank rejected यूआईडी, इसका मतलब डिसेबल बता रहा है, तो करेक्शन में दूसरा बैंक अकाउंट भर सकता हूँ। भाई देखो बैंक अकाउंट तुम कोई सा भी भरो, पैसा आधार वाले बैंक में जाएगा, सीधी सी बात है। लेकिन जब आपका फॉर्म जो है वो बैंक लेवल से वेरीफाई किया जाता है तो उस दौरान आपने जो भी बैंक प्रोवाइड किया है उसका डाटा एक दूसरे से मिलाया जाता है, तो उस दौरान ये सारी चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। बाकी का अगर पैसा भेजना होगा तो पैसा ज़रूर से आपका आएगा, क्योंकि बजट है, छात्रवृत्ति के लिए अच्छा खासा इस बार वक्त है। तो मान के चलो कि पूरा मार्च एंड तक पैसा आएगा और 10 मार्च तक आपका फॉर्म वेरीफाई होगा। इस बात को लेकर आप लोग बिल्कुल संतुष्ट हो जाइए, आश्वस्त हो जाइए। हम जल्दी मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक गाइस यार वीडियो अगर आपके लिए एक भी परसेंट काम की हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।